तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ कमाल की अपडेट्स भी, और आप बोल सकते हैं कमाल के टिप बताने वाला हूँ। जैसा कि आपने देख ही लिया होगा, मैं आपको बताने वाला हूँ iOS 17 के अपडेट के बाद जो फीचर्स ऐड ऑन किए गए, इंपॉर्टेंट फीचर्स बताने वाला हूँ जो को आप, जो कि आपको आपके iphone के अंदर मिलेंगे आफ्टर 17 अपडेट्स। अभी जो ये फीचर्स बताने वाला हूँ पब्लिक बीटा वर्जन पे आया है, अभी स्टेबल वर्जन लॉन्च नहीं हुआ है, फिलहाल पब्लिक बीटा वर्जन पे आया है। तो उसके अंदर जो जो फीचर्स ऐड ऑन किए गए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, उसके बारे में आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल जरूर Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला iOS 17 के नए फीचर के बारे में। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने यहाँ पर पब्लिक बीटा वर्जन को इंस्टॉल कर लिया। अगर मैं जाऊँ यहाँ पर सेटिंग्स पे और मैं आपको ले जाऊँ यहाँ पर जनरल और अबाउट में, तो आप यहाँ पर आप देखेंगे तो आप यहाँ पर देखेंगे मेरे पास iOS 17 installed हो चुका है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे iOS 17 मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर लिया है। यहाँ पर मैं आपको फीचर्स बताने वाला हूँ। सबसे पहला जो मेन फीचर है, आपको हाईलाइटेड फीचर है इसका, वो है कॉन्टैक्ट का। तो यहाँ पर मैं आपको कॉन्टैक्ट में लेके आऊँ, कॉन्टैक्ट कार्ड में लेके आऊँ, तो आप यहाँ पर कार्ड को डिज़ाइन कर सकते हैं या फिर बोल सकते हैं आप अपना बैकग्राउंड स्क्रीन को डिज़ाइन कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इतनी सारी आपको डिज़ाइन मिल जाएंगे। आप यहाँ पर एडिट करना चाहें तो कर सकते हैं। आपको जिसको भी एडिट करना हो वहाँ पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है, एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर कस्टमाइज़ पे क्लिक कर लेना है। कस्टमाइज़ पे क्लिक करना है और आप यहाँ पर कॉन्टैक्ट फ़ोटो और पोस्टर दोनों को एडिट कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर कॉन्टैक्ट फ़ोटो पे क्लिक करा। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ कस्टमाइज़ फ़ोटो पे क्लिक कर लेना है। आप यहाँ पर इमोजीज लगाना चाहें तो इमोजीज लगा सकते हैं, फ़ोटोज़ लगाना चाहें तो फ़ोटोज़ लगा सकते हैं। और अगर यहाँ पर पोस्टर को आप डिज़ाइन करना चाहें, जो मेन पोस्टर है यहाँ पर पोस्टर पर जाएंगे तो पोस्टर आपको ऐसा मिल जाएगा। आपको इतने सारे यहाँ पर हाईलाइटेड फीचर्स मिल जाएंगे। यहाँ पर ऐड ऑन कर सकते हैं। फ़ोटोज़ ऐड करना तो यहाँ से आप अपनी कोई दूसरी फ़ोटो लगाना चाहें तो अपनी दूसरी फ़ोटो भी लगा सकते हैं। यहाँ पर आपको स्टाइल्स मिल जाएंगे फ़ोटो के बहुत सारे, जो भी आप यहाँ पर लगाना चाहें वो लगा लीजिए। ग्रे स्केल करना चाहें यहाँ पर कर लीजिए। यहाँ पर अगर आपको ये इसके इसका ये चेंज करना हो तो इस पर क्लिक करके आप यहाँ पर इसको भी कॉन्फ़िगर कर सकते हैं, इसकी कलर्स को भी चेंज कर सकते हैं, साइज़ को भी यहाँ पर आप चेंज आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पर सब करने के बाद अगर आप चाहें तो उसको कम ज़्यादा भी साइज़ को कर सकते हैं कि आपको कितना चाहिए, जैसा भी आप एडजस्ट करना चाहें एडजस्ट कर दीजिए। और उसके बाद यहाँ पर आपको डन पे क्लिक कर देना है, तो ये सेव हो जाएगा। यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद अपडेट कर देना है कॉन्टैक्ट में भी, तो आप यहाँ पर अपडेट कर दीजिए और ये सेव हो गया है। अब इसका क्या फ़ायदा होगा दोस्तों, यहाँ पर क्या होने वाला है, जिसके भी पास अगर आप कॉल लगाएंगे, अगर वो iphone यूज़र है और iOS 17 पे है, तो आपका पूरी डिटेल, आपकी फ़ोटो उसके पास पहुंच जाएगी, सेम पोस्टर ऐसा ही हो जाएगा। और अगर लाइक उसके पास ने भी ऐसा बना रखा है और वो भी iOS 17 पे ही है, तो आपके पास भी ऐसा हो जाएगा और आप डायरेक्टली इसको कॉन्टैक्ट को शेयर भी कर सकते हैं, जैसा कि आने वाले टाइम पे iOS में आपको पता चलेगा अपडेट्स में। तो सबसे पहला फीचर यही दिया गया। उसके बाद दोस्तों सेकंड जो फीचर यहाँ पर है, सेकंड जो फीचर बताने वाला हूँ दोस्तों वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो है यहाँ पर सेकंड फीचर यहाँ पर आपको ले चलूँ यहाँ पर सफारी के अंदर। तो सफारी के अंदर आपको एक नया और ऑप्शन दे दिया गया है। जैसा कि आप यहाँ पर बहुत सारी टैब आपने खोल के रखी होगी, तो आप यहाँ पर आप प्राइवेट टैब यहाँ पर बोल सकते हैं, आप अपना एक अलग से अपना बना सकते हैं ताकि आप अपनी अलग से ब्राउजिंग कर पाएँ। यहाँ पर आप अपनी एक और चीज़ बना सकते हैं ताकि आप अच्छे से यहाँ पर ब्राउजिंग आप अपनी कर पाएँ, मतलब सेपरेट आप ब्राउजिंग कर सकते हैं लोकेशन वाइज और आपके प्रोफाइल के वाइज आप अलग अलग दोनों जगह टैब का यूज़ कर पाएंगे। तो सेकंड फीचर यहाँ पर यह दिया गया है। थर्ड फीचर बताऊँ वो है मैसेज को लेके। अगर आप मैसेज पे जाते हैं, मैसेज पे आप यहाँ पर क्रिएट करेंगे तो आपको एक नया ऑप्शन दे दिया गया है यहाँ पर चेक इन करके। यहाँ पर अगर आप जाएँ तो आपको एक ऑप्शन दे दिया गया है चेक इन करके, जो कि बहुत ही शानदार फीचर है। ये सिक्योरिटी के हिसाब से और प्राइवेसी के हिसाब से बहुत ही शानदार फीचर है। अगर आपका कहीं फ्रेंड या कोई रिलेटिव कहीं जा रहा है या फिर अपने घर पे कब पहुंचेगा, ये सब चीज़ें आप यहाँ पर ट्रैक ऑन कर सकते हैं। जैसा कि let your friend now you have arrive with in check in, कि जब आपका फ्रेंड वहाँ पहुँच जाए तो आपको वहाँ पर एक मैसेज आ जाए कि वो परफेक्टली पहुँच चुका है या फिर अच्छे से पहुंच गया है। सेपरेटली आप यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, iphone कीप अब मैं विदाउट योर प्रोग्रेस, तो यहाँ पर वो पूरी तरह से इसको चेकआउट करता रहेगा और अगर वो कहीं प्रॉब्लम में होगा तो आपको एक नोटिफिकेशन दे देगा कि वो अभी तक घर नहीं पहुंचा है, उस टाइम पे जो टाइम आपने सेट आउट करा था और अभी वो कहाँ पर है, कितने परसेंट बैटरी है, सब आपको बताएगा। यहाँ पर आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दो मोड दिए गए, लिमिटेड मोड और फुल मोड। तो यहाँ पर कैसे वर्क करेगा एक एग्जांपल के थ्रू मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देखिए, अगर आप यहाँ पर लिमिटेड मोड को करेंगे तो जब भी जैसा कि वो देखेंगे आईफोन का आपको एक मैसेज आ जाएगा, लास्ट अनलॉक उसने 20 मिनट पहले किया था, उसकी बैटरी इतनी परसेंट है, उसका नेटवर्क इतना है और वो अभी तक पहुंचा नहीं, अभी लोकेशन कहाँ है वो पूरी आपको दिख जाएगी। और ऐसे ही अगर वो फुल में होगा, मतलब उन्हें पूरा आपने एक्सेस दे दिया है, तो वो कितनी कितने मिनट पे उसने फ़ोन अनलॉक करा, कितनी बैटरी है, कितना नेटवर्क है, रिमूव उसने वो अपने एप्पल वॉच को कब रिमूव कर दिया और कहाँ कहाँ से वो गया, पूरा एक्सेस वहाँ पर आपको दिखेगा, आप देख सकते हैं। तो ये दोनों में फ़र्क है। तो ये बहुत ही सिक्योरिटी के हिसाब से बहुत ही यूज़फुल फीचर यहाँ पर ऐड ऑन किया गया है। उसके बाद जो थ्री, उसके बाद जो फीचर बताने वाला हूँ, फोर्थ फीचर, वो है सेटिंग के अंदर, वो है स्क्रीन टाइम को लेके। अगर आप यहाँ पर आएँ सेटिंग पे, सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है स्क्रीन टाइम में, स्क्रीन टाइम में जाना है स्क्रीन डिस्टेंस में, जो कि बहुत ही अच्छा फीचर है। यहाँ पर क्या है, जो लोग, जो लोग मोबाइल को ज़्यादा पास यूज़ करते हैं, बोल सकते हैं अपने आंखों के सामने ज़्यादा लेके जाते हैं, तो उनके लिए ये वाला फीचर बहुत ही शानदार है। या फिर आपके घर में बच्चे यूज़ करते हैं तो स्पेशली बहुत ही अच्छा feature, to help to reduce your eye strain and the rain, मतलब कि अपनी आंखों की सेफ्टी के लिए उन्होंने ये फीचर यूज़ करा है कि जब भी कोई ज़्यादा क्लोज होकर मोबाइल चलाएगा तो एक ये वार्निंग दे देगा कि भैया बहुत ज़्यादा पास आप अपने आईफोन को चला रहे हो, या फिर बोल सकते हैं अपने मोबाइल को चला रहे हो तो थोड़ा दूर होकर चलाओ, तभी वो अनलॉक होगा, नहीं तो वो चलेगा ही नहीं। तो इस तरीके से ये वाला फीचर काम करेगा। तो फिफ्थ फीचर ये वाला दिया गया है।
तो उसके बाद दोस्तों जो लास्ट फीचर दिया गया है वो है फेस टाइम को लेके। वहाँ पर आपको बहुत सारे इफेक्ट्स दे दिए गए हैं। जब भी आप अगर आप वीडियो कॉलिंग करेंगे तो आप उन फेस टाइम का या बोल सकते हैं उन इफेक्ट्स का यूज़ कर पाएंगे कर पाएंगे अपने iOS में। कैसे? जैसे कि अगर आपने यहाँ पर फेस टाइम से वीडियो कॉलिंग करते हैं तो ये आपको कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। ये वाली फेस टाइम वाला जो फीचर है या बोल सकते हैं ये जो वीडियो इफेक्ट्स वाला फीचर है आप कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। चाहे आप व्हाट्सअप वीडियो कॉलिंग करें, चाहे आप नॉर्मल मैसेज करें या कुछ भी करें, जहाँ भी आप कैमरा यूज़ करेंगे वहाँ पर आप उसका यूज़ कर सकते हैं। कैसे, वो मैं आपको आगे बता रहा हूँ। कैसे, मान लो मैं अपने व्हाट्सअप कॉलिंग करता हूँ एक, तो मैंने यहाँ पर एक व्हाट्सअप कॉलिंग करी है। व्हाट्सअप कॉलिंग आपको दिख रही होगी। अगर मैं यहाँ पर ऐसी फिंगर टू करूँ तो आप देखेंगे वहाँ पर बैलून से आपको दिखेंगे बहुत सारे। जैसे कि आप दो फिंगर दिखाएंगे तो ऐसे बैलून से आएंगे, और अगर आप यहाँ पर ऐसे लाइक दिखाएंगे तो लाइक का बटन वहाँ पर आएगा, जैसे कि दूसरी वीडियो में आपको दिखा रहा हूँ साइड में, जैसा कि ऐसा आ रहा है। और अगर आप नीचे की तरफ यूँ करेंगे तो वो डिसलाइक का बटन भी आपको दिखाएगा। और अगर आप यहाँ पर हार्ट बनाएंगे अपने दिल से, अपने हैंड से, तो वो हार्ट का इफेक्ट्स भी वहाँ पर आपको दिखेगा। तो ये ऐसे मेनली फीचर्स यहाँ पर ऐड ऑन किए गए। ऐसे बहुत सारे फीचर्स इसमें बहुत सारे फीचर्स ऐड ऑन किए गए जो कि आपको बहुत ही यूज़फुल रहने वाले हैं। आने वाले टाइम पे सबका एक एक वीडियो बनाऊंगा, पर अभी मैंने हाईलाइटेड फीचर्स बताए जो कि इंपॉर्टेंट है। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें, और अगर आपको लगता है कुछ कमी है मेरी वीडियो में तो मेरे डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली कमेंट करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हो। सबसे ज़रूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट यार सबसे पहले आपको मिले। तो थैंक यू.